Good morning everyone, fifth class. Today is twenty ninth of October 2020 और डे है थर्सडे। पिछले कल हमने जो वो सिक्स चैप्टर का रिवीजन कर लिया था, be my multiple I will be your factor. ठीक है, उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे वो हमने डिस्कस कर लिए हैं। आई होप कि आपने उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी घर में आ, किए होंगे, सॉल्व किए होंगे। ठीक है, तो आज हम डिस्कस करेंगे chapter number seven, can you see the pattern. ठीक है, तो पैटर्न देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो इसी में हम सारे चैप्टर को डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, और फिफ्थ चैप्टर जो कि पेपर में नहीं आएगा वैसे, वो मैंने आपको सिलेबस में भी नहीं दिया है, लेकिन उसको भी थोड़ा सा देख लेंगे। बहुत ही सिंपल वो चैप्टर है, उसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, तो इसलिए मैंने जो वो आपको नहीं दिया है, लेकिन उसको भी थोड़ा सा इसमें देखेंगे। तो ध्यान से इस वीडियो को देखना है, आपकी आज लाइव क्लास भी होगी तो उसमें मैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन फिर पूछूँगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Can you see the pattern. ये बोल रहा है कि क्या आपने जो पैटर्न देखे हैं, तो कैसे कैसे पैटर्न होंगे। वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होंगे यहाँ पे, फिल इन द ब्लैंक्स. इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही होंगे सारे जो कि पहले एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स. ठीक है, तो बहुत ही सिंपल है, तो सबको आता होगा। देखिए यहाँ पे लिखा है twenty four plus nineteen plus thirty seven. ठीक है, फिर इक्वल टू लगाया है, वेरी इंपॉर्टेंट है, इक्वल टू का साइन जो है वो यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट है। ये बोल रहा है कि इक्वल है, ठीक है, तो ये एक इक्वेशन बन गई। ठीक है, थर्टी सेवन लिखा है इस साइड और प्लस लिखा है और बॉक्स बना है, इस बॉक्स में आपने कुछ भरना है। ठीक है, प्लस है फिर नाइनटीन है। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, बीच में इक्वल है, इसका मतलब है कि ए वाली जो है वो हमारी लेफ्ट हैंड साइड है और ए वाली हमारी राइट हैंड साइड है। इक्वल तभी होंगे, बीच में इक्वल लगाए, ठीक है, बीच में जो है वो इक्वल लगाए, इसका मतलब है कि ए वाली लेफ्ट हैंड साइड और ए वाली जो है वो राइट हैंड साइड हमारी इक्वल होनी चाहिए। मतलब कि इस साइड जो नंबर है वही इस साइड होने चाहिए, तभी तो इक्वल होंगी। तो ट्वेंटी फोर देखिए, ट्वेंटी फोर है नहीं है, तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा सीधा ही। ठीक है, नाइनटीन है, यस नाइनटीन है। ठीक है, थर्टी सेवन है, थर्टी सेवन है यहाँ पे, बस ऑर्डर चेंज कर दिए हैं, बाकी तीनों नंबर यहाँ पे होने चाहिए। ठीक है, तो ट्वेंटी फोर जो वो इस साइड मिसिंग था, ट्वेंटी फोर यहाँ पे लिख दिया, बस सिंपल। ठीक है, बोर्ड के पेपर में भी पूछा गया था ट्वेंटी नाइनटीन में। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी फोर। आगे देखते हैं, आगे भी वेरी सिंपल क्वेश्चन है। देखिए जैसे इसका एक एग्जांपल देता हूँ मैं छोटा सा, आ, जैसे एग्जांपल के लिए मैं कर रहा हूँ सेवन मल्टीप्लाई बाई नाइन। ठीक है, ये तभी इक्वल होंगे जब मैं इस साइड भी सेवन मल्टीप्लाई नाइन कर लिखूंगा, तभी इक्वल होंगे। ठीक है, यहाँ पे सिक्सटी थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पर भी सिक्सटी थ्री ही आना चाहिए। तो सेवन को किससे मल्टीप्लाई करें, तो नाइन से मल्टीप्लाई करें। अगर नाइन दिया है तो सेवन लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो ये भी बहुत सिंपल है, मल्टीप्लाई के केस में भी आपको वैसे ही फिल करना है जैसे आपने प्लस के केस में किया। ठीक है, तो ये हमारी बीच में देखिए इक्वल टू है, मैंने बोला इक्वल टू साइन जो है वेरी इंपॉर्टेंट है, इसमें इक्वल है इसका मतलब है ए वाली साइड लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड हमारी, ठीक है, ए वाला आपके राइट हैंड साइड आ रहा है तो इसलिए राइट हैंड साइड, ए वाला आपके लेफ्ट हैंड साइड आ रहा है हमारे, तो ए वाला लेफ्ट हैंड साइड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मतलब कि इक्वल लगा है तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड जो है वो इक्वल होनी चाहिए। तो यहाँ पे forty nine multiply by thirteen है, मल्टीप्लाई नहीं करना है, मल्टीप्लाई बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फोर्टी नाइन लिखा है, यस फोर्टी नाइन लिखा है, थर्टीन लिखा है, नहीं लिखा है, थर्टीन लिखिए, खत्म बात, थर्टीन लिखिए और ख़त्म बात, ठीक है। आपने कोई मल्टीप्लाई नहीं करना है, ठीक है। आपको बताया कि इक्वल तब, तब तभी होंगे जब फोर्टी नाइन जो वो इस साइड लिखा है, बीच में मल्टीप्लाई लिखा है, साइन तो सेम ही, ठीक है। तो फोर्टी नाइन को इस साइड थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो सेम होगा, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। आगे देखिए, आगे लिखा है, आगे भी बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये भी, ये बिल्कुल वैसा है जैसा फर्स्ट क्वेश्चन हमने किया। यहाँ पे लिखा फोर्टीन, फिर यहाँ पे बॉक्स बना है, यहाँ पे डबल बॉक्स है, दो बॉक्स है, ठीक है। यहाँ पे थर्टी फोर लिखा है, यहाँ पे फोर्टीन लिखा है और यहाँ जैसे आपको दिख रहा होगा तो ट्वेंटी लिखा है, ठीक है। यहाँ जैसे क्या लिखा है, ट्वेंटी लिखा है, ओके। तो देखिए यहाँ पे फोर्टीन है, यस फोर्टीन है, थर्टी फोर है, यस थर्टी फोर नहीं है, अच्छा थर्टी फोर इसमें है, राइट हैंड साइड में है, बीच में इक्वल टू लगाया मतलब इक्वल होने ही चाहिए। थर्टी फोर है, नहीं है, इस साइड नहीं है, तो इस साइड लिख लो थर्टी फोर, ठीक है। और यहाँ पे ट्वेंटी है, यहाँ पे ट्वेंटी नहीं है, तो यहाँ पे ट्वेंटी लिख लो, खत्म बात, ठीक है। ऐसे आपने इसको कंपेयर करना है और राइट हैंड साइड या लेफ्ट हैंड साइड कोई भी बॉक्स फिल करना है तो ऐसे ही आपने फिल करना है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आप आई होप कि इसको कर लेंगे आप, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आ, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा बता दूँ आपको कि फिफ्थ चैप्टर क्या था। ऐसा नहीं है कि हमने फिफ्थ चैप्टर नहीं करना है, ठीक है। फिफ्थ चैप्टर में से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन नहीं आएंगे, तो थोड़ा सा इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। फिफ्थ चैप्टर है हमारे हमारा does it look the same, ठीक है। देखिए जैसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है बहुत बार कि ऐसे कौन-कौन से अल्फ़ाबेट हैं, ठीक है, ऐसे कौन-कौन से अल्फ़ाबेट हैं, मतलब हमारे कितने अल्फ़ाबेट एक ही है लेकिन उसमें जो है वो लेटर ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है। इतना आपको सभी को पता होगा कि ट्वेंटी अल्फ़ाबेट जो है वो हमारा इंग्लिश में जो है वो एक ही है, इसमें लेटर जो है वो ट्वेंटी सिक्स है, A B C D E F G H I. ये पूछा है कि इसमें जो भी लेटर्स हैं, ठीक है, वो उनको जो है वो हाफ टर्न करने के, जैसे कि मान लो ए है हमारा अल्फ़ाबेट, ठीक है, उसको हाफ टर्न करेंगे। हाफ टर्न करने का मतलब है कि ऐसे ऐसे इसको ऐसे घुमा देंगे, मतलब ऊपर वाली साइड नीचे वाले नीचे नीचे कर देंगे और नीचे वाली जो है वो ऊपर हो जाएगी, तो ये कुछ इस तरह से शायद दिखेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि कौन-कौन से ऐसे अल्फ़ाबेट हैं, कौन-कौन से, सॉरी अल्फ़ाबेट नहीं, कौन-कौन से ऐसे लेटर है इंग्लिश अल्फ़ाबेट में जो कि हाफ टर्न करने पर सेम दिखाई देते हैं, ठीक है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये भी। तो ये तो वैसे सबको पता है, ए को हमने जो वो हाफ टर्न किया। देखिए अगर फुल टर्न करेंगे, फुल टर्न करने का तो फिर से वैसे नहीं हो, नहीं हो जाएगा, ठीक है, फिर से जो वो ए के जैसे ही बन जाएगा, लेकिन हमने जो वो इसको हाफ ही टर्न करना है, तो ए जो है वो कुछ इस तरह से बन जाएगा, ठीक है, हाफ टर्न करने पर, और बी जो है वो हमारा कुछ इस तरह से शायद बन जाएगा, ठीक है, हाफ टर्न करने पर, ठीक है। और सी जो है वो हमारा कुछ इस तरह से बन जाएगा हाफ टर्न करने पर। तो ये पूछ रहा है कि 26 अल्फ़ाबेट में से कौन-कौन से ऐसे अल्फ़ाबेट हैं जिनको कि हाफ टर्न करने पर बिल्कुल सेम वैसे ही दिखाई देंगे। तो ठीक है, तो आपने जो है वो घर में ट्राई करनी है। जो हमारा एच है, ठीक है, इसको हाफ टर्न कर दिया मैंने, ठीक है, हाफ टर्न कर दिया, बिल्कुल सेम वैसे ही दिखेगा, चाहे आप चेक कर लो, ठीक है। हमारा एन है, उसको भी आप हाफ टर्न करेंगे तो बिल्कुल वैसे ही सेम दिखेगा, ठीक है। एन को भी हाफ टर्न करेंगे तो सेम ही दिखेगा। हमारा जो आई है, ठीक है, इसको तो चेंज कर दो जैसे मर्जी, तो वो तो आई ही रहेगा, ठीक है। ओ है वो तो बिल्कुल सर्कल है, तो ओ भी ओ ही हमारा रहेगा, ठीक है, ओ भी ओ ही रहेगा, इसको भी जैसे मर्जी, ठीक है। तो एस, एक हमारा एस है, इसको भी चेंज कर दो, एस ही एस ही रहेगा, ठीक है। एक्स, एक्स भी एक्स ही रहेगा अगर इसको हाफ टर्न करने के, और एक हमारा है जेड। तो कितने अल्फ़ाबेट हो गए जिनको कि हाफ टर्न करने पर बिल्कुल सेम दिखाई देते हैं। एक हो गया हमारा एच, एक हो गया एन, एक हो गया आई, एक हो गया ओ, एक हो गया एस, एक हो गया एक्स और जेड, बस, ठीक है। तो यहाँ पे हो गए one two three four five six seven, तो टोटल हमारे पास सेवन अल्फ़ाबेट, ठीक है, सेवन अल्फ़ाबेट ऐसे हैं, सेवन लेटर्स ऐसे हैं, ठीक है, सेवन लेटर ऐसे हैं जो कि हाफ टर्न करने पर बिल्कुल सेम दिखाई देते हैं, ठीक है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। अब बात करते हैं कि इंग्लिश वर्ड की, कौन से इंग्लिश वर्ड हैं जिनको कि हाफ टर्न करने पर बिल्कुल सेम वैसे ही दिखते हैं, ठीक है। तो इसमें भी कुछ इंटरेस्टिंग वर्ड है, जैसे कि एस आई एस ले लिया मैंने, ठीक है, इसको हाफ टर्न करेंगे तो बिल्कुल वैसे ही दिखेगा, एस आई एस ही वो दिखेगा, ओके। चाहे आप इसको चेक भी कर सकते हैं, जैसे मान लो इस एस को, अच्छा देखिए हमने जो वो जितने भी सेवन जो भी हमने सेवन लेटर देखे, ठीक है, उसी में से ही ये जो है वो वर्ड बने हुए हैं, ठीक है, उसी में से ये वर्ड बने हुए हैं, सिर्फ इसमें जो है वो एम आ जाएगा। अब देखिए एम क्यों आ जाएगा इसमें, देखिए एम भी इसमें इंक्लूड किया गया है, जैसे कि जैसे मान लो स्विम्स लिख रहा हूँ मैं, ठीक है, जैसे मान लो मैं लिख रहा हूँ एस डब्ल्यू आई एम एस, ठीक है। अब इस वर्ड में देखिए जब मैं इसको हाफ टर्न करूँगा, मतलब कि इसको जो वो ऐसे टर्न करूँगा तो ए जो है वो एस एस के जैसे बनेगा, लेकिन ए जो एम है वो डब्ल्यू के जैसे दिखेगा और ये डब्ल्यू जो है वो एम के जैसे दिखेगा। तो आई होप कि आप समझ गए होंगे, जो हमारे सेवन अल्फ़ाबेट हैं वो तो आएंगे ही, ठीक है, वो तो हाफ टर्न करने पर बिल्कुल सेम दिखती हैं, बस एम और डब्ल्यू जो भी हमारे लेटर हैं वो जो वो एक दूसरे से रिलेट करते हैं, मतलब कि डब्ल्यू जो है वो एम में कन्वर्ट हो जाएगा, एम जो है वो डब्ल्यू बन जाएगा, इसलिए एम और डब्ल्यू भी वर्ड में आ सकता है, ठीक है। आई होप कि आप समझ गए होंगे। तो ऐसे लेटर आपने घर में प्रैक्टिस करिए, इनकी भी बुक देखिए, पेज नंबर कितना है, ठीक है, उसको आप लोग चेक करिए, ठीक है। तो ऐसे अब बात करते हैं नंबर की। तो ये कौन कौन से ऐसे नंबर है जो कि हाफ टर्न करने पर, जैसे one two three four five six seven eight nine, ठीक है, तो कौन कौन से ऐसे नंबर है जो कि हाफ टर्न करने पर बिल्कुल सेम दिखाई देते हैं। सबसे पहले तो जीरो, ओके जैसा है तो जीरो को टर्न करने पर हाफ टर्न कर देंगे तो वो जीरो ही रहेगा, हाँ ठीक है। एक वन है हमारा, वन को भी टर्न कर दो, वन तो वन ही रहेगा, हाँ ठीक है। एक है हमारा सेवन, सेवन तो नहीं है, हाँ एट है, ठीक है, एट को टर्न कर दो एट ही रहेगा, ठीक है। तो एक हो गया जीरो, एक हो गया वन, एक हो गया एट, जीरो वन एट, तो तीन नंबर हमारे पास ऐसे है। देखिए इंग्लिश अल्फ़ाबेट में कितने थे, सेवन, और एक मैंने बताया वर्ड में एम और डब्ल्यू भी आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन वो डिपेंड करता है कि आपने जो वो कैसे लिखा है, ठीक है, आपने जो वो कैसे लिखा है। जैसे सेकंड, जैसे मैंने स्विम्स लिखा है S W I M S, तो ये जो वो सेकंड है, यहाँ से इस साइड से सेकंड है, ठीक है। तो ऐसे ये कुछ इस तरह से होना चाहिए, ठीक है। तो नंबर्स में कौन कौन हमें मिल गए, एक मिला जीरो, एक मिला वन, एक मिला हमारे पास एट। तीन नंबर ऐसे हैं जिनको कि हाफ टर्न करने पर सेम दिखते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि कौन कौन से ऐसे नंबर है, टू डिजिट नंबर या थ्री डिजिट नंबर या फोर डिजिट नंबर, जिनको कि टर्न करने पर जो वो बिल्कुल सेम दिखते हैं। अब बात करते हैं, ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अब देखिए टू डिजिट नंबर, अब देखिए टू डिजिट नंबर हम यहाँ से बना सकते हैं, वन का वन वन हो गया, ठीक है, बन गया, क्योंकि इन तीनों से ही तो बनेंगे टू डिजिट नंबर, क्योंकि इनको हाफ करने पर बिल्कुल सेम है, बिल्कुल वैसे ही दिखाई देते हैं। अब एट देखिए, एट एट लिख दो आप, ठीक है, बिल्कुल सेम। जीरो है, जीरो जीरो, अच्छा जीरो जीरो का मतलब तो जीरो ही होता है, ठीक है, जीरो जीरो जितनी मर्जी लगा लो उसका मतलब तो जीरो ही है, ठीक है। तो ऐसे कई सारे आप लोग नंबर बना सकते हैं, ठीक है। टू डिजिट के नंबर मैं कुछ यहाँ पे लिख रहा हूँ, वन वन हो गया, हाँ ठीक है, और एट एट हो गया, या थ्री डिजिट के नंबर लिखना हो तो वन जीरो वन हो गया या वन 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 हो गया, ठीक है। कई सारे आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे फोर डिजिट के नंबर भी मैं यहाँ पे थोड़े से बता देता हूँ आपको। फोर डिजिट के नंबर मतलब वन जीरो और एट से ही वो बनेंगे, ठीक है। जैसे कि हो गया वन जीरो जीरो वन, इसको आप टर्न कर लो, बिल्कुल वैसे दिखेगा। वन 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 वन, इसको भी आप टर्न कर लो। एट एट फोर टाइम्स एट लिख लो, वो भी हाफ टर्न करने में बिल्कुल सेम दिखेगा। एट वन वन एट लिख लो, बिल्कुल सेम दिखेगा, ठीक है। चाहे वन एट एट वन लिख लो, ठीक है, जैसे मर्जी लिख लो, आगे पीछे इनके ऑर्डर चेंज कर दो, बिल्कुल सेम वैसे दिखेंगे। वैसे ही थ्री डिजिट नंबर में करिए, ठीक है। तो आई होप कि आप इसको समझ गए होंगे। ये हमारा था fifth chapter. Fifth chapter chapter में ज़्यादा कुछ था नहीं, तो इसलिए जो वो ये सिलेबस में नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए, तो मैंने बता दिया। अब जो वो फिफ्थ चैप्टर भी, फिफ्थ चैप्टर में से भी कुछ एक आधा नंबर का आ सकता है, ठीक है। तो सेवन चैप्टर में और क्या-क्या पैटर्न है, सेवन चैप्टर में देखिए और क्या-क्या।
पैटर्न दे रखे हैं, बहुत ही सिंपल सिंपल पैटर्न है। जैसे कि मान लो सेवन लिखा है, फिर फोर्टीन लिखा है, फिर जो वो ट्वेंटी वन लिखा है, फिर यहाँ पे डैश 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 ऐसे लगा हुआ कि यहाँ पे भरिए, यहाँ पे भरिए, और यहाँ पे तीन जो वो बॉक्स को भरिए या तीन डैश लगे हुए हैं उनको जो वो फिल करना है। ठीक है, तो आपको पता है कि सेवन और फोर्टीन, सेवन से फोर्टीन कैसे आया होगा, सेवन सेवन प्लस हो गया होगा, प्लस सेवन हो गया होगा, इसमें से प्लस सेवन इसमें हो गया होगा, तो इसमें भी प्लस सेवन करिए, ठीक है, कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट हमारे पास आ जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ही पैटर्न आपको पता होना चाहिए कि देखिए ये तो सेवन का टेबल चल रहा है, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फाइव जा आपको पता है थर्टी फाइव, फोर्टी टू और आ, हो जाएगा फोर्टी नाइन। ठीक है, तो ऐसे आगे को ये चलता रहेगा। ये तो सेवन का टेबल ही चल रहा है। ठीक है, ज़्यादातर इस आपकी बुक में जो है वो ज़्यादा कठिन, ज़्यादा डिफ़िकल्ट पैटर्न नहीं है। ठीक है, वैसे मैंने आपको थोड़े से डिफ़िकल्ट पैटर्न भी बताए हैं पहले। ठीक है, तो मैं एक बार फिर से एक डिफ़िकल्ट जैसा लेता हूँ। वन हो गया, ठीक है, और हो गया फोर हो गया और नाइन हो गया। ठीक है, इसके बाद क्या आएगा, ठीक है, तो वही थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है, लेकिन इसमें जो वो एक लॉजिक चलेगा, जैसे वन की पावर में है टू, टू की पावर में है टू, फिर थ्री की पावर में है टू, फिर फोर की पावर में टू हो जाएगा, और क्या चल रहा है, ठीक है, फाइव, फाइव की पावर में टू हो जाएगा। तो वन, वन को वन से मल्टीप्लाई किया, इस स्क्वायर का मतलब है वन को वन से ही मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, टू टाइम्स। तो यहाँ पे होगा वन का square, square, one multiply one, one, two two जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। तो ऐसे भी कई सारे पैटर्न होते हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए। ठीक है, टेबल आपको जो है वो टेबल, टेबल में ही ज़्यादातर पैटर्न पूछे जाते हैं, तो टेबल आपको जो वो ट्वेंटी तक लर्न करने हैं, टेबल भी आपको ट्वेंटी तक लर्न करने हैं। ठीक है, अब बात करते हैं कुछ और पैटर्न्स की, और एक क्वेश्चन है हमारा स्क्वायर वाला जो कि फिल करने हैं। ठीक है, उसको मैं आ, कल तक बता दूंगा आपको कि स्क्वायर को कैसे फिल करते हैं। वैसे आपको कई बार बताया गया है, फिर से मैं एक बार रिवीजन में इसको फिर से हम लोग रिकैप कर लेंगे। ठीक है, एक छोटा सा पैटर्न आता है, जैसे कि मान लो ऐसे है, आ, फिर आपको जैसे ए जो है वो तीन सर्कल यहाँ पे दिए गए हैं, फर्स्ट में कुछ ऐसे जो है वो यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, और फिर जो वो यहाँ पे ऐसे, फिर यहाँ पे ऐसे और ऐसे दिया गया है, फिर यहाँ पे ऐसे और ऐसे है। फिर ये बोल रहा है कि व्हाट शुड कम नेक्स्ट. ठीक है, इसके बाद वाला क्या होगा, इसके बाद वाला एक या दो तीन पूछ सकता है जितने मर्जी। ठीक है, अब देखिए, अब देखिए कितना टर्न हो रहा है, ये चेक करना है इसमें, इसमें देखिए और इसमें देखिए कितना डिफरेंस है। इस इन दो को देखकर ही हमें पैटर्न का पता चल जाएगा। ठीक है, पहले देखिए यहाँ पर है, ठीक है। ये लाइन जो वो यहाँ पर है, फिर जो वो चेंज होके सीधा ऊपर आ गया, मतलब कि वन फोर्थ शायद ये टर्न हो रहा है, ठीक है। मतलब कि अगर फोर टाइम्स इसको फिर से ऐसे ऐसे घुमा घुमाएंगे तो फिर से वो अपनी पोजीशन ले लेगा, ठीक है। तो इसको मैंने ऐसे घुमाया हाँ, तो ये ऊपर आ गया। अब मैं थोड़ा सा इसको वन फोर्थ ही घुमाऊंगा तो ये इस साइड आ जाएगा। अब मैं थोड़ा सा इसको और ऐसे घुमाऊंगा तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। और इसको थोड़ा सा और इस तरह से घुमाऊंगा तो कुछ इस तरह से आएगा। देखिए हाफ टर्न नहीं करना है इसमें, ठीक है, वन फोर्थ टर्न हो रहा है, मतलब कि फोर्थ पार्ट इसका टर्न हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे कुछ इंटरेस्टिंग पैटर्न भी है, जैसे कि एक और था यहाँ पे एन था, फिर एन के बाद इसको घुमाया ऐसे, मतलब कि बिल्कुल हाफ टर्न नहीं किया तो इसका जेड बना दिया, जेड को फिर से जो है वो घुमाया तो इसका एन बना दिया, एन को फिर से घुमाया तो जेड बन जाएगा, ठीक है। तो एन जेड जेड एन ऐसे पैटर्न चल रहा है, ठीक है। ऐसे कई सारे पैटर्न हैं, ठीक है। तो आपको ये पैटर्न की प्रैक्टिस करनी है आज, और कुछ फिफ्थ चैप्टर में से भी कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए हैं तो उनको भी आपने देखना है। तो आज के लिए इतना ही इतना ही काफ़ी है। इसको आप लोग जो है वो अच्छे से वीडियो को देखिए, एक बार समझना आए तो वीडियो को दोबारा देखिए, ठीक है। तो इसमें से फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवन्थ चैप्टर में से कोई प्रॉब्लम होगी, कोई डाउट होंगे तो आप लाइव क्लास में पूछ सकते हैं। लाइव क्लास आपकी होगी, ठीक है, आज आपकी लाइव क्लास होगी, तो टाइमिंग आपकी होगी नौ बजे से ही आपकी टाइम होगा लाइव क्लास का, नौ बजे ही आपकी लाइव क्लास लगेगी, तो ठीक है। तो कोशिश करें कि नौ बजे से पहले पहले, पाँच मिनट पहले या दस मिनट पहले ज्वाइन हो जाएं, ठीक है, क्योंकि बाद में जो वो कई बार ज्वाइन नहीं हो पाते हैं, ठीक है, तो आप बोलते हैं कि ज्वाइन नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो पहले पहले ज्वाइन हो जाए, क्योंकि फिर मैं कुछ समझा रहा होता हूँ, ठीक है, वाइट बोर्ड पर, तो वहाँ पे फिर ऑप्शन नहीं आता है एडमिट करने का, ठीक है। वहाँ पे जो हो आप लोग करते रहेंगे लेकिन ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखें, पाँच मिनट पहले ही, नौ बजे से बिल्कुल पहले पहले आप लोग ज्वाइन हो जाएं। Okay, thank you.